सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली ओप्पो वालों ने अपने Oppo F19s के अंदर ColorOS 12 का C.09 का अपडेट जो है रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को करने के बाद क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं और कौन सा न्यू फीचर्स देखने को मिलता है। साथ ही इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं Oppo F19s के अंदर C.09 का New Update देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 381 MB का है और ये आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है, बैटरी लाइफ है, उसको यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया है, जिससे कि जो बैटरी में ड्रेनिंग इशू देखने को मिलता था वो यहाँ पर फिक्स देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो बैटरी परफॉर्मेंस है, बैटरी यूजेस है या फिर बैटरी लाइफ है, वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही साथ अगर दोस्तों आप क्लॉक विजिट होम स्क्रीन में सेट करते हैं तो उस टाइम पर फ्लिकरिंग इशू देखने को मिलता था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती थी, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर क्लॉक विजिट्स देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो ऐप्स के अंदर अगर दोस्तों आप टिप्स ऐप को यूज करते हैं, ओपन करते हैं, तो उस टाइम पर व्हाइट स्क्रीन इशू देखने को मिलता था, जिसकी वजह से फोन का स्क्रीन पूरे के पूरे व्हाइट हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अगर आप टिप्स ऐप्स को यूज करते हैं तो आपको बेटर रिस्पॉन्स देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर अगर दोस्तों आप ब्रस्ट फोटो निकालते हैं, फोटो लेते हैं, तो उस टाइम पर फोटो प्रीव्यू के लिए शो करते हैं तो उसमें काफी सारे फोटो जो है मिसिंग हो जाता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी ब्रस्ट फोटो अगर निकालते हैं तो आपको सभी फोटोज जो हैं प्रॉपरली देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से बेटर देखने को मिलता है। जो पहले lagging issue, frame drop issue देखने को मिलता था उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे गेम परफॉर्मेंस को बूस्ट कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी गेम प्ले करते हैं, गेम खेलते हैं तो आपको काफी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। तो ये रहा Oppo F19s का full update log, change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।